लोकसबा चुनाव परिनाम आने के बाद भाचपा और कॉंग्रेस दोनों पार्टियों में बड़े फेर बदल होंगे एक तरफ भाचपा की परफॉर्मेंस बहतर होने की वच्छा से प्रदीश से एक का केंद्री मंत्री बनना तैब बताया जा रहा है इस दोड में सबसे आगे ब्रिच मोहनगरवाल, संतोष पांडे और विजय बगहेल चल रहे हैं दिल्ली सूत्रों की माने तो राज बनने के बाद पहली बार चतिस गर से केंद्री मंत्री मंडल में किसी को जगहा मिल सकती है हालकि ये भी बात सामने आ रही है कि जो भी मंत्री बने बाखी बचे दोनों नेताओं को भी बड़ा पद दिया जाएगा क्योंकि केंद्री मंत्री मंडल बनने के बाद भाचपास संगठन के चुनाव होंगे और नई कारिय कारिनी बनेगी इसमें 36 गड़ से इन तीनों में से किसी एक को बड़ी जिम्मेदारी दी जा सकती है वही दूसरी तरफ कॉंग्रेस में पूर्व मुख्यमंत्री भुपेश पगहेल की हार के बाद भी उन्हें दिल्ली बुलाया जा सकता है राश्ट्री संगठन में उन्हें महासचीर जैसे पद पर बैठाने की बात सामने आ रही है इसके पीछे की वज़ा है कि भुपेश को रायबरेली का अब्जरवर बनाया गया था इस लोग सभा से राहुल गांधी चुनाव 2 लाक से जादा वोटों से जीद गए है तो चलिए देख लेते हैं कि केंदरी मंतरी बनने की रेस में क्या प्लस पॉइंट होगे और क्या माइनस पॉइंट होगे प्रदेश में कॉंग्रेस को कमजोर करने का एनाम संतोष पांडे को मिल सकता है। प्रशासनिक अनुभव की भी उन्हें कही न कहीं कमी है। 36 गड़ में 9 से 1 कदम आगे बढ़कर 10 सीटे जीतने पर भाचपा के कुछ नेताओं का कद बढ़ना ते बताया जा रहा है। इसमें सबसे पहला नाम मुख्यमंत्री विश्णुदेव साय का है, इसके बाद प्रदेश अध्यक्ष किरन सिंग देव है। इसके अलावा महमंत्री संजश्रिवाश्टव ने एक बार फिर अपनी रणनीती का कमाल दिखाया है। पधान सभा में सरगुजा प्रभारी रहते हुए उनके नितरित्व में पार्टी ने 14 सीटे जीती हैं। लोकसभा की पहले उन्हें महमंत्री बनाया गया था। कॉंग्रेस में कुछ निताओं का हारने के बाद भी कद बढ़ सकता है। पिकासुपाद्याय और देवेंद्र यादव चुनाव हार गये हैं। लेकिन पार्टी सूत्रों की माने तो उन्हें संगठन में बड़ी जिम्मेदारी तीजा सकती है। वहीं इस चुनाव का सीधा नुकसान प्रदेश अध्यक्ष दीपक बैच को हो सकता है। विधानसभा और लोकसभा लगतार हारने की वजह से उनकी कुर्सी भी खत्रे में बताई जा रही है। खेल मंत्री टंकराम वर्मा और महिला वालविकास मंत्री लक्ष्मी राजवाड़े के बदलने की भी चर्चाएं तेज हो रही हैं। तो अब देखने वाली बात ये होगी कि विजह वगेल, बिरिजमोहन अगरवाल और संतोष पांडे में से केंदर में किसे जगह मिलती है और इसके साथ 36 गड़ की साई कैबिनेट में क्या बदलाव देखने को मिलते हैं। इसमें आपकी क्या राय है हमें कॉमेंट कर जरूर बताएं और इस वीडियो को जादा से जादा शेयर करें और हमारे चैनल खबर बेबाग को सब्सक्राइब करना ना भूलें।